पेट 2024 को लेकर दोस्तों बड़ी अपडेट है, इस वीडियो हम बताने की कोशिश करेंगे। जितने भी साथी यहाँ पर UPSSSC की तैयारी करते हैं या फिर पेट का इंतजार कर रहे हैं, उन छात्रों के लिए यहाँ पर एक गुड गुड न्यूज़ है। इस वीडियो में दोस्तों हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। साथियों जब भी वैकेंसीज आती है UPSSSC के थ्रू या फिर पेट के रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट होती है, इस चैनल पर सबसे फास्ट और बिल्कुल क्लियर शुद्ध भाषा में समझाने की कोशिश मैं करता हूँ। तो जो साथी अभी इस वीडियो को देख रहे हैं, ये आपका चैनल है, आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पर कि टेंडर को लेकर के कि परीक्षा UPSSSC दोस्तों यहाँ पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग दोस्तों एक ऐसा आयोग है जो किसी भी परीक्षा कराने से पहले एजेंसी को हायर करती है। दोस्तों अभी इनके पास एजेंसी नहीं है, तो एजेंसी दोस्तों यहाँ पर हायर करने के लिए बात चल रही है और दोस्तों टेंडर निकाल दिया है। दोस्तों यहाँ पर टेंडर की मीटिंग चल मीटिंग होने वाली थी चौदह तारीख को, जो कि हो चुकी है। और दोस्तों इसमें बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया था, जो कि दोस्तों उसका बिड यहाँ पर होना बाकी है। फाइनल यहाँ पर दोस्तों इसी मंथ में हो जाएगा, ठीक है, टेंडर डिक्लेयर हो जाएगा। After declare of the tender दोस्तों डिक्लेयर कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर भर्ती परीक्षा कराने की बात चलेगी, लेकिन दोस्तों उससे पहले पेट परीक्षा कराने की बात चलेगी। 2024 पेट की बात दोस्तों मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे इनके पास एजेंसी हो जाएगा, आपको पता है कि टीसीएस ही कराती है परीक्षा ऑनलाइन अधिकतर, ठीक है। अगर ये ऑफलाइन कराएंगे तो फिर ऑफलाइन के लिए फिर ये अलग बात है, दूसरी एजेंसी इनको हायर करनी पड़ सकती है, क्योंकि टीसीएस कंपनी अधिकतर जो है ऑलमोस्ट ऑफलाइन नहीं ऑनलाइन परीक्षा के लिए ही है वो हायर करती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये एजेंसी हायर करने के बाद इनकी जो है ये पेपर सेटिंग वगैरह, एग्ज़ाम शेड्यूल वगैरह, ऑनलाइन फॉर्म फिल वगैरह सब कुछ काम चलेगा। लगभग एक महीने का टाइम आएगा पेपर सेटिंग, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग, प्रिपरेशन सब कुछ। तो लगभग दोस्तों मैं आपकी पहले परीक्षा की बात करता हूँ कि जब जैसे ही ऑनलाइन फॉर्म का डेट आएगा, फॉर्म फिलअप करने के एक से डेढ़ महीने बाद या फिर दो महीने बाद भर्ती इसकी परीक्षा होगी। दोस्तों मान लेते हैं यहाँ पर अगस्त चल रहा है, सितंबर में सब कुछ प्रक्रिया कंप्लीट हो गई, एजेंसी एजेंसी क्लियर होने के बाद ऑनलाइन फॉर्म निकाल दिए जाएंगे, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म निकाल दिए जाएंगे आपके सितंबर में, ठीक है। तो दोस्तों अगर एग्ज़ाम की बात करूँ लगभग तो आपको मान सकते हैं सितंबर दिसंबर, ठीक है। तो दिसंबर दोस्तों यहाँ पर नवंबर दिसंबर में, नवंबर लास्ट तक आपका पेट का एग्ज़ाम हो जाएगा, 2024 का एग्ज़ाम, ठीक है। तो बहुत सारे साथी यहाँ पर इंतज़ार कर रहे थे और उनके उनको काफ़ी टेंशन थी कि आखिर पेट की परीक्षा कब होगी। बहुत साथी से इंतज़ार, बहुत साथी लोग बोल रहे थे नहीं पेट नहीं होना चाहिए, ये पेट एक तरह से पैसा बनाने का तरीका है गवर्नमेंट का और कोई फ़ायदा नहीं होता इसमें, लाखों लाख छात्र फॉर्म अप्लाई करते हैं लेकिन वैकेंसीज आती वही ऊँट के मुंह में जीरा। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि ऊँट के मुंह में जीरा का मतलब मेरा यही है, बीस लाख पंद्रह लाख बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, भर्ती आ रही है सात हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार ऐसे। तो इतने सारे भीड़ की संख्या में लगभग वैकेंसीज कम से कम हर एक वैकेंसीज पच्चीस से तीस हज़ार तक आनी चाहिए और टोटल वैकेंसीज एक साल में लगभग पाँच से छः लाख आनी चाहिए, तब जा कर के इतने सारे पोस्ट में लोग अप्लाई कर रहे हैं तो फिर फ़ायदा होगा, या फिर मिनिमम दो से तीन लाख तो आना ही चाहिए, ठीक है। तो इसको भी लेकर बहुत सारे साथी कह रहे थे कि नहीं ये पेट बिल्कुल बंद हो जाना चाहिए, कोई मतलब नहीं है पेट कराने का। सीधा जैसे पहले ही हो रहा था परीक्षा, लेखपाल की बात करूँ तो लेखपाल में दो स्टेज परीक्षा करा लो, इंटरव्यू ले लो या फिर इंटरव्यू नहीं लेना है तो दो स्टेप जो है आप लोग परीक्षा करो फाइनल, एक बार तीसरा जो है अब एग्ज़ाम आप लोग ऑप्शनल ले लो, ठीक है, साइको टाइप का, बुद्धि परीक्षण का, और उसमें जो पास होगा वो आपको उनको सिर्फ फाइनल सिलेक्शन कर दो। तो इस तरह से, ठीक है, इंटरव्यू की जगह पे एक फाइनल और टेस्ट और ले लो, और हो सके तो ऑफलाइन ले लो या तो ऑनलाइन, ऑनलाइन बेटर रहेगा। तो मैं दोस्तों यही कहूँगा कि यहाँ पर परीक्षा पेट की ना हो तो ठीक है, क्योंकि पेट, पेट जब से आया है तब से कुल मिलाकर के फालतू टाइम ख़राब हो रहा है। अभी आप देख सकते हैं दो हज़ार बाईस तेईस का डेट जो हुआ है इसमें कोई समझ में नहीं आ रहा किसी को कितनी भर्ती हुई। अगर आप आंकड़ा निकालेंगे तो लगभग यहाँ पर चालीस तीस चालीस लाख बच्चों ने परीक्षा दिया, और आप आंकड़ा देखेंगे लगभग तो आप नहीं के बराबर, लगभग लाख वैकेंसीज भी नहीं आई है, ठीक है। तो एक तरह से मान सकते हैं कि बहुत बड़ी गलती, बहुत बड़ा ये गलत कदम है गवर्नमेंट का पेट एग्ज़ाम कराना। आखिर पेट एग्ज़ाम करा करके क्या वेटेज देना चाहते हो आप? अगर किसी ने पेट एग्ज़ाम दे करके परीक्षा पास किया अच्छे नंबर से, उनको कुछ किसी चीज़ में वेटेज मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा? या फिर अगर टोटली पेट पे डिपेंड हो तो फिर सबको जीरो नंबर वालों को भी क्यों हायर करते हो? सबको परीक्षा में बैठाने का क्या मतलब? जब आप पेट में, आप बोलते हो कि पेट में जो बैठा होगा उसकी भले ही पाँच नंबर हो, वो एग्ज़ाम का फॉर्म भर सकता है, भर्ती का फॉर्म भर सकता है, फिर पेट रखने का क्या मतलब हुआ? ये मेरे को समझ में नहीं आया। तो मिनिमम एक क्राइटेरिया सेट करो, सिक्सटी परसेंट जो पेट में है वही फॉर्म अप्लाई कर सकता है। ये क्राइटेरिया आपके लिए बेस्ट रहेगा, जैसे कि लेखपाल भर्ती हुआ था, ठीक है। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जैसे ही इसकी अपडेट आएगी हम आपको बताने की कोशिश ज़रूर करेंगे।